प्रेंज तो आपका जो अप्राजिता है वो काफी घना हो जाएगा और काफी ज्यादा कॉंटिटी में आपको फ्लावर देगा और बहुत सारी इसकी ब्रांचेस निकलेगी तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंज की अप्राजिता को जो मिट्टी चाहिए वो वेल ड्रेंड से निकल जाएं तो इस तरी की अप्राजिता का प्लांट है और यह बहुत ही छोटा सा प्लांट है इसके उपर फ्लावरिंग काफी अच्छी हुई है और इसके बाद में अभी फ्रेंज यह वापस से अपनी जो बर्ट से वो बना रहा है यानि कि प्लांट अपने आपको डबल से फ्लावरिंग देने के लिए तयार कर रहा है तो यह सही समय होता है जब हम अप्राजिता के उपर कुछ फटिलाइजर अपलाई करें जिसकी वज़े से इसकी जो फ्लावरिंग है वो काफी अच्छी आए और जो फ्लावर है वो भी काफी अच्छे ब्राइट कलर म करा आए दो इसके साथ ही हमारा जो प्लांट है वो काफी हेल्दी भी रहे त्वास्त भी रहे चूंकि एक बार फ्लावरिंग देने के बाद में प्लांट की जो एनरजी होती है फ्रेंस वो काफी खतम हो जाती है और उसी की वजह से थोड़ी जो ब्रांचे से वो सूखने तो कुछ टीब्स आज मैं आपके साथ में शेयर कर रहे हूं, अप्राजीता को लेकर जिससे आपके जो प्लांट है, वो काफी हेल्दी हो जाएगा, काफी ग्रो करेगा और आपके जो प्लांट है, वो हमेशा फूलों से भरा रहेगा, तो आपको भी अगर अपने अप्राज अपराजिता है वो काफी घना हो जाएगा और काफी ज्यादा कॉंटिटी में आपको फ्लावर देगा और बहुत सारी इसकी ब्रांचेस निकलेगी तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंज की अपराजिता को जो मिट्टी चाहिए वो वेल्ड्रेंड मिट्टी चाहिए होती है मतलब कहने का है कि इसके जो मिट्टी है उसमें पानी नहीं खड़ा देना चाहिए आपने पानी दिया मिट्टी को जितना पानी लगा उसने ले लिया और उसके बाद में जो एक्स्ट्रा पानी है वो इसके ड्रेंड होल से निकल जाए तो इस तरीकी के लिए बनाना बहु ज़्यादा over watering कर देंगे तो भी ये plant को पसंद नहीं है और अगर इसकी मिट्टी पूरी तरीके से सूख जाएगी तो भी इसको प्लान को पसंद नहीं है क्योंकि इसकी जो पतियां होती है इसकी जो branches होती है काफी नाजुक होती है कि time to time इस तरीके से अपनी जो branches से वो निक जालता चल रहा होगा कि या तो इसमें ओवर्वाटरिंग हो गई है या फिर इसमें अंडर वाटरिंग होई है तो फ्रेंट्स आप इसका पानी का बहुत जयादा धेयान रखिएगा दूसरी बात करते हैं फ्रेंट्स की इसको अगर ज्यादा घना या बुशी करना है तो आप कैसे कर सकते हैं तो टाइम टू टाइम जो इसमें ब्रांचेस निकलती रहती है फ्रेंज क्योंकि अपराजिता एक बेल भी बन जाता है एक प्लांट भी बन जाता है अधिकतर सभी इसको बेल के रूप में ही पसंद करते हैं क्योंक इसको आगर आप यहां से पिंच कर देंगे तो यह नहीं नहीं सी ब्रांचेस निकालेगा काफी घना हो जाएगा और एक प्लांट के रूप में आपको काफी घना और बुसी जंगल सा दिखाई देगा तो आपको सिब क्या करना है फ्रेंज की इस तरीके से आपको तोड़ लेना है तो इसके बाद में क्या होगा फ्रेंज की यहां से बहुत सारी इसकी जो आपको यहां से दीख रही है यहां से नहीं सी ब्रांचेस निकाल कर यह बहुत सारी ब्रांचों के साथ में बहुत घना हो जाएगा जिसे कि आप यह देख रहे हैं इसके बाद में बात करत तो इस तरीके के यह जो फली है यह सीट पोर्ड है और यह सीट पोर्ड बनाने लगता है तो अगर आप इसके सीट पोर्ड को नहीं बनने देंगे फ्रेंज तो इसकी ग्रोथ काफी अच्छे से चलेगी और अगर आप इस तरीके से इसके ओपर फली को रहने देंगे तो इसक तो यह बड़ी हो जाएगी और मतलब पक जाएगी इसके सीड अच्छे मेचर हो जाएंगे तो मैं इससे दूसरे नए प्लांट भी लगा सकती हुं आप इसको कटिंग से रोग कर सकते हैं और सीड से भी ग्रोग कर सकते हैं सीट बनाने के लिए एक ही फल्ली काफी होती है इसमें चार से पांच आपको सीट मिल जाएंगे तो आपको बहुत सारी फल्लियों की जरुवत नहीं सिर्फ एक ही आप सोड़ दीजिए इसके बाद में आपको क्या करना है कि इसकी जो खाद है फटिलाइजर है उसके उपर ज़्यादा आपको ध्यान देना है तो आज मैं आपको दो फटिलाइजर इसे बता रही हूँ जिससे इसकी जो पतिया है वो काफी ग्रीन हो जाएगी और उसके बाद में जो आपका प्ला जो पानी है वो बहुत जल्दी से आपके प्लांट को मिल जाएगी आप इस तरीके से इसको गुड़ाई कर लीजिए इसके बाद में आपको क्या करना है फ्रेंस डी एपी के कुछ दाने लीजिए फ्रेंस और इसकी मिट्टी में इस तरीके से डाल दीजिए डी एपी जो होत इसके बाद में फ्रेंस आप एक चीज और डाली है इसके अंदर जो की बहुत कामन है फ्रेंस और यह है एप्स came बुड़ाइक अपंस ह्ता जो ह्ता है फ्रेंस फ्रेंस प्लांट होला प्लांट है उसको जाएं तो पानी में भी डिस्वर्व करके डाल सकते हैं। पानी से डालने से आपकी जो प्ला्च है उसको जो खा करें वह बहुत जल्D मिलती है और जणी को तेजी आपका प्लांच थैंड़ नहीं है और फोल्feniva कि में भी ज्यादा इस्तमाल किया है हमारे अप्राजिता के प्लांट को तो इसमें ज्यादा फ्लावर आए हैं और बांचे भी काफी अच्छी निकली है तो फ्रेंस इसको इस तरीके से डिजॉल करना है आपको इस तरीके से आप अच्छे से मिला लीजिए आपको डालना तो फ्रेंस कि एक लीटर पानी में ही यह एक लीटर पानी है और इसमें आप डालेजिए आप इसको स्क wzthat cur कि पडंडी निकलेंगी और लाइनद करेंगे अगर अगर इस तरीखे से प्रेजम करेंगे निकलorts सब्सक्राइब तो फ्रेंज अगर वीडियो अच्छी लगती है इंफर्मेटीव लगती है तो लाइक कीजिए गा शेयर कीजिए गा इगा मेरे चैनल पर नहीं है तो सब करना मत बुलिएगा फ्रेंज मिलता हैं फिर किसी नहीं वीडियो में नए प्रान की जान कर एक साथ तब तक के लिए तेकर